नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं सुजीत पांडे। दोस्तों यहां पर हम आपके लिए लेकर आए हैं सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी कंप्यूटर के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन वन लाइनर के फॉर्मेट में। दोस्तों आप किस एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं? आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो आपका स्टेट लेवल का हो, चाहे यहाँ पर जो एग्ज़ाम लिखें सेंट्रल लेवल के, हर एग्ज़ाम में कंप्यूटर आता है। जीके भी है तो जीके में भी कंप्यूटर का एक सेक्शन होता है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन लेकर आया हूँ सौ, ये पूरे सौ के सौ क्वेश्चन आपको याद करना है। हो सकता है आपसे साठ से अस्सी परसेंट क्वेश्चन बन जाएं, लेकिन जो बीस परसेंट क्वेश्चन होंगे जो कि नए होंगे आपको वो भी याद करने हैं। स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना देर किए हुए। कृपया करके यदि आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं बीच में क्वेश्चन देखते देखते। साथ ही यदि आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लास्ट में शेयर जरूर कर देना। स्टार्ट करते हैं, पहला क्वेश्चन देखिए। तो सेविंग की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो कोई भी चीज़ आप कंप्यूटर में सेव करते हो, इसका मतलब है मेमोरी से स्टोरेज माध्यम तक दस्तावेज को कॉपी करना। डायरेक्टरी के अंदर की डायरेक्टरी को क्या कहा जाता है? तो डायरेक्टर के अंदर की डायरेक्टरी को सब डायरेक्टरी कहा जाता है। कैड क्या होता है? कैड होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन। ओरेकल क्या है? तो ओरेकल एक डाटाबेस सॉफ्टवेयर है। दोस्तों आपसे पूछ सकते हैं जावा, डॉट नेट ये सब क्या है? आप मुझे कमेंट करके बताइए डॉट नेट क्या है। देखते हैं कितने लोगों को इसका आंसर पता है। असेंबलर का कार्य क्या होता है? तो असेंबली भाषा को यंत्र भाषा में परिवर्तित करना। भारत में सर्वप्रथम दिखाई देने वाला कंप्यूटर वायरस कौन सा था? तो सी ब्रेन नाम का। उस नेटवर्क टोपोलॉजी का क्या नाम है जिसमें प्रत्येक संभावित नोड में द्विदिशीय कड़ियां होती हैं? तो उसको बोलते हैं मैश। वह बिंदु जिस पर डाटा कंप्यूटर में प्रवेश करता या निकलता है तो टर्मिनल कहलाता है। अगला क्वेश्चन, विश्व का प्रथम कंप्यूटर नेटवर्क माना जाता है? तो ए आर प्लानेट को विश्व का प्रथम कंप्यूटर नेटवर्क माना जाता है। लिनक्स एक उदाहरण है, तो लिनक्स एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर होता है। पहले से चल रहे कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है आपका रीबूटिंग। सॉफ्टवेयर कोड में त्रुटियां ढूंढने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है आपका डीबगिंग। सीपीयू का वह भाग जो अन्य सभी कंप्यूटर कंपोनेंट्स की गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है तो उसको बोलते हैं कंट्रोल यूनिट। कमेंट करके सीपीयू का फुल फॉर्म बताइएगा।
अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? तो जो जाता है, जो आप लगाते हैं वो इनपुट होता है, और जो कंप्यूटर से बाहर आता है वो आउटपुट होता है। आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि प्रिंटर इनपुट डिवाइस है या आउटपुट, कमेंट करके बताइए। कंप्यूटर में डेटा किसे कहा जाता है? तो चिन्ह व संख्यात्मक सूचना को डेटा कहा जाता है। ए एल यू का पूरा नाम क्या होता है? तो अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट ALU का फुल फॉर्म है। कंप्यूटर का नियंत्रक भाग कहलाता है, तो सीपीयू को कंप्यूटर का नियंत्रक भाग कहते हैं। कंप्यूटर के सभी भागों के बीच सामंजस्य स्थापित कौन करता है? तो ये काम है आपका कंट्रोल यूनिट का। माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे कहा जाता है, तो माइक्रो प्रोसेसर को आपका माइक्रोचिप कहा जाता है। ए एल यू परिचालन संपन्न करता है, तो अर्थमेटिक, उसका नाम ही है अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, है ना, ए एल यू। एक हार्डवेयर डिवाइस को डाटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है, उसको क्या बोलते हैं? तो वो उसको प्रोसेसर बोलते हैं। क्राई क्या है? तो क्राई एक सुपर कंप्यूटर है, इसका नाम है। टेली प्रोसेसिंग तथा टाइम शेयरिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर में हुआ? तो ये हुआ था आपका तृतीय पीढ़ी का कंप्यूटर। अभी कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर चल रहे हैं, कमेंट करके बताइए यदि किसी को पता है। वह उपकरण जो हैंड हेल्ड ऑपरेटिंग प्रणाली का इस्तेमाल करता है, तो वो है आपका पी डी ए। कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं? तो कंप्यूटर दो प्रकार के होते हैं। पॉइंट एंड ड्रॉ डिवाइस कहा जाता है, तो माउस को कहा जाता है point and draw device. Track ball उदाहरण है, तो ये एक पॉइंटिंग डिवाइस का उदाहरण है ट्रैक बॉल। सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट है जो हार्ड कॉपी, तो हार्ड कॉपी क्या है? तो सॉफ्ट कॉपी यदि आउटपुट है तो हार्ड कॉपी प्रिंटेड आउटपुट है, याद रखिएगा। सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया से हार्ड डिस्क में सॉफ्टवेयर प्रोग्रामों को कॉपी करने को क्या कहा जाता है? तो इसको बोलते हैं इंस्टॉलेशन। किस मेमोरी में रखा डाटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाता है? तो रैम में। रैम का फुल फॉर्म कमेंट करके बताइए, क्योंकि ये बेसिक क्वेश्चन है, ये मैं नहीं बताऊंगा, आपको पता होना चाहिए रैम का भी और रोम का भी, दोनों का कमेंट करके बताइए। डीवीडी उदाहरण है, तो ये एक ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है डीवीडी। अगला क्वेश्चन देखिए, सीडीआरडब्ल्यू का पूरा नाम क्या है? तो नाम है कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल। सूचनाएं एक यूनिट से दूसरी यूनिट तक ले जाने व उन्हें वापस लाने का काम कौन करता है? तो ये काम है आपका डाटाबेस का। कंप्यूटर में अनवरत विद्युत आपूर्ति का संक्षिप्त रूप क्या है? तो यूपीएस।
अब मैं यूपीएस का फुल फॉर्म आपसे पूछूंगा और आपको बताना पड़ेगा। बताइए कमेंट करके यूपीएस का फुल फॉर्म। मदरबोर्ड में क्या रहता है जो मदरबोर्ड पर सीपीयू को दूसरे पुर्जों से जोड़ता है? तो एक सिस्टम बस यहाँ पर सही आंसर है। प्रथम गणना यंत्र कौन सा है? तो अबेकस है। कंप्यूटर यूजर की वैधता की पहचान करने वाली पद्धति क्या कहलाती है? तो ऑथेंटिकेशन कहलाती है। मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर का सामान्य नाम क्या है? तो मॉडेम को बोलते हैं मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर। पहले से ऑन कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना क्या कहलाता है? तो वार्म बूटिंग भी बोलते हैं। और मैंने आपको एक वर्ड और बताया था। एच टी एम एल डॉक्यूमेंट्स बनाने के लिए किसकी जरूरत होती है? तो टेक्स्ट एडिटर की जरूरत होती है। कंप्यूटर से अधिकांश प्रोसेसिंग होती है तो सीपीयू में होती है। वेबसाइट कलेक्शन है तो एक वेब पेजेस का कलेक्शन होता है वेबसाइट कलेक्शन। किस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को ट्रांसलेटर की जरूरत नहीं होती? तो मशीन लैंग्वेज को नहीं होती है। एक्सेल स्प्रेडशीट का एक्सटेंशन है तो dot X L S X. आपको मुझे बताना है वर्ड का, वर्ड जो सीट होती है उसको जब आप सेव करोगे, जैसे आप कोई इमेज सेव करते हो ना, तो वो आपकी पीएनजी में, जेपीईजी में सेव होती है या है ना, जेपीईजी करके डॉट जेपीजी। जैसे कोई पीडीएफ सेव करते हो तो वो डॉट पीडीएफ करके सेव होती है ना, पीडीएफ। ऐसे ही वर्ड फाइल डॉट क्या करके सेव होती है, उसके पीछे का एक्सटेंशन क्या होता है। फाइल एक्सटेंशन किस लिए इस्तेमाल होते हैं? तो फाइल की टाइप को आइडेंटिफाई करने के लिए ये एक्सटेंशंस यूज होते हैं। एक्सेल वर्कबुक संग्रह है तो एक वर्कशीट का संग्रह है ये। ईमेल पते के दो भाग कौन-कौन से होते हैं? तो प्रयोक्ता का नाम और डोमेन नंबर। कैड शब्द का संबंध कंप्यूटर में किससे है? तो डिजाइन से है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम क्या था? तो सबसे पहले सिद्धार्थ नाम का कंप्यूटर बना था। कंप्यूटर प्रोग्रामों को हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के रूप में लिखा जाता है। मानव द्वारा पढ़े जाने योग्य प्रोग्राम के अनुवाद को क्या कहते हैं? तो सोर्स कोड बोला जाता है इसको। सी, बेसिक, कोबोल और जावा जिस भाषा के उदाहरण हैं उसे क्या कह, कहा जाता है? तो ये सब हाई लैंग्वेज, आपके हाई लेवल लैंग्वेज कहलाते हैं। और जो मैंने आपसे डॉट नेट पूछा था ना, डॉट नेट और जावा, ये सब लैंग्वेजेस हैं। ए एस सी आई आई का पूर्ण रूप क्या है? तो American standard code for information interchange इसका पूरा नाम है। कंप्यूटर का पितामह किसे कहा जाता है? तो चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है। सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज, आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब की गई? तो 1946 में सही आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर के संचालन में प्रयुक्त प्रोग्राम, नियम तथा कंप्यूटर क्रियाओं से संबंधित अन्य लिखित सामग्री को क्या कहा जाता है? तो सॉफ्टवेयर। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर के मस्तिष्क को क्या कहा जाता है? तो सीपीयू सभी को पता है। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया? तो इसका विकास किया है जे एस किल्बी ने। इंटीग्रेटेड सर्किट सर्किट चिप मतलब क्या होगा? आईसी। बोलते हैं ना आईसी उड़ गई कंप्यूटर की या सिस्टम की आईसी उड़ गई, तो इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का शॉर्ट फॉर्म होता है आईसी। पर किसकी परत होती है? तो ये सिलिकॉन की परत होती है। चुंबकीय डिस्क पर किस प्रकार की परत होती है? तो आयरन ऑक्साइड की परत होती है। कंप्यूटर में किस शब्द की लंबाई, कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई किसमें मापते हैं? तो बिट में मापते हैं। स्टोरेज माध्यम की क्षमता क्या होता है? तो बाइट होती है। जैसे आप जीबी लिखते हो ना, तो जीबी मतलब गीगा बाइट, केबी मतलब किलो बाइट। आपको कमेंट करके बताना टीबी का फुल फॉर्म, टीबी, ठीक है, ये रोग वाला नहीं है, ठीक है, कंप्यूटर में जो यूज होता है ना क्षमता के लिए टीबी। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस विंडो किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? एक जी यू आई प्रकार का सॉफ्टवेयर है एम एस विंडो। वह कौन सा डिवाइस है जो दो या दो से अधिक नेटवर्क को जोड़ता है? तो उसको गेटवे कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर्स विशिष्टता किसके साथ कार्य करके आंकड़ों की सूचना में प्रोसेसिंग करते हैं? तो वो नंबर्स के साथ कार्य करके आंकड़ों की सूचना में प्रोसेसिंग करते हैं। निर्माण प्रक्रिया में किस मेमोरी चिप को प्रोग्राम किया जाता है? तो रोम को। रोम का फुल फॉर्म और रैम का फुल फॉर्म पूछा था, कमेंट कर दिया या नहीं, भूल गए हो तो कमेंट करो। और सबसे पहले एक बार देखो वीडियो लाइक कर दिया या नहीं यार, इतने क्वेश्चन कर लिए उसके बाद भी आप लोग वीडियो को लाइक करना भूल जाते हो। अगला क्वेश्चन देखिए, एक बाइट का कलेक्शन है तो आठ बिट्स का। सीडी रोम किसका उदाहरण है? तो इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। कंपाइलर है तो स्रोत प्रोग्राम का ऑब्जेक्टिव कोड में अनुवादक करता है, कंपाइलर का काम है ये। वोलेटिलिटी किसकी प्रॉपर्टी है? तो ये रैम की प्रॉपर्टी है। जावा किसका उदाहरण है? तो ये एक लैंग्वेज है, उच्च स्तरीय लैंग्वेज है। वह हार्डवेयर डिवाइस जिस जिस आमतौर पर कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है तो सीपीयू है वो, सबको पता है। जब कंप्यूटर दिए गए अनु अनुदेशों का कार्य करता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो वो प्रोसेसिंग कहा जाता है कि भैया कंप्यूटर प्रोसेसिंग कर रहा है जो आपने उसको बोला है। वह इनपुट डिवाइस जो सुपर बाजारों में व्यापक रूप से प्रयोग की जाती है, तो भैया बार कोड आप देखते हैं आजकल फोन पे, गूगल पे, पेटीएम चल रहा है बार कोड के थ्रू। एक कंप्यूटर प्रोग्राम अनुदेशों का एक ऐसा सेट है जो समस्या सुलझाने अथवा कार्य के निष्पादन में कंप्यूटर को समर्थ बनाता है। वे टर्मिनल जिन्हें पहले कैश रजिस्टर कहते थे, प्रायः कॉम्प्लेक्स इन्वेंट्री तथा विक्रय कंप्यूटर प्रणालियों से जुड़े हैं, उनको क्या कहा जाता है? तो पॉइंट ऑफ सेल कहा जाता है। वायरस, ट्रोजन, हॉर्सेस तथा वर्म क्या है? तो ये कंप्यूटर प्रणाली को हानि पहुंचाने में सक्षम वायरस ही है, ठीक है, ट्रोजन आपने देखा होगा। कंप्यूटर्स डाटा एकत्र करते हैं जिसका अर्थ है कि वे उपयोगकर्ता को अनुमति दे रहे हैं, तो इनपुट की अनुमति दे रहे हैं।
वे कंपोनेंट जो आंकड़ों का संसाधन करते हैं वे स्थित होते हैं, तो वे प्रणाली यूनिट में स्थित होते हैं। सॉफ्टवेयर का अर्थ क्या है? तो प्रोग्राम है सॉफ्टवेयर। दस्तावेज प्रिंट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? तो कंट्रोल प्लस पी। चलिए आप मुझे बताइए, आप बताइए कट, किसी भी चीज़ को कट करना हो, है ना, तो आप कंट्रोल प्लस क्या प्रेस करेंगे कट करने के लिए, ठीक है, ये कमेंट करके बताइएगा। बाइनरी लैंग्वेज में अल्फ़ाबेट का प्रत्येक अक्षर, प्रत्येक अंक तथा प्रत्येक विशेष कैरेक्टर बना होता है कितने बिट का? तो आठ बिट के योग से बना होता है। वे ग्राफिकल तस्वीरें जो फाइल, फोल्डर इत्यादि जैसे ऑब्जेक्ट को रिप्रिंटेड करती हैं क्या कहलाती हैं? तो उनको बोला जाता है आइकॉन्स, है ना, याद रखिएगा। अपनी लागत और आकार के कारण ये कंप्यूटर अपेक्षाकृत विरल मतलब रेयर हैं, तो उनको बोलते हैं सुपर कंप्यूटर। रैम का पूरा नाम आ ही गया, रैंडम एक्सेस मेमोरी आपके पास हो सकता है आप लोगों में से कई लोगों ने आंसर दे दिया हो, बहुत बढ़िया। विशिष्ट इनपुट अथवा आउटपुट डिवाइस को शेष कंप्यूटर प्रणाली के साथ कम्युनिकेट करने की अनुमति प्रदान करने हेतु डिजाइन किए गए स्पेशलाइज्ड प्रोग्रामों को क्या कहा जाता है? तो उसको बोलते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम। इस प्रकार का कंप्यूटर सबसे कम शक्तिशाली है, फिर भी इसका सर्वाधिक प्रयोग होता है और वह तीव्रता वृद्धि वाले प्रकार का कंप्यूटर है तो मिनी कंप्यूटर होता है। कंप्यूटर संसाधनों के प्रबंधन से संबंधित विशिष्ट कार्य करने के लिए डिजाइन किए गए प्रोग्रामों को क्या कहा जाता है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम कहा जाता है। सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर कौन सा है? सुपर कंप्यूटर होता है। ऐसी इंटरनेट सेवा जो उपलब्ध संसाधनों को मल्टीमीडिया इंटरफेस प्रदान करवाती हैं उसे क्या कहते हैं? तो वर्ल्ड वाइड वेब, जिसको आप डब्ल्यू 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 लिखते हो ना, किसी भी गूगल खोलना क्या लिखते हैं? W W W dot Google dot com, है ना। वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर का निर्माण करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है तो डॉक्यूमेंट्स लाया जाता है। ऐसी डिवाइस जो केवल एक प्रयोग के बिना ही नेटवर्क से नेटवर्क को जोड़ती हैं, केबल के प्रयोग के बिना, तार के प्रयोग के बिना, तो उसको वायरलेस कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, मेन्यू भाग होते हैं स्टेटस बार का भाग होते हैं। वेबसाइटों को देखने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले प्रोग्राम को क्या कहते हैं? तो ब्राउजर कहते हैं। जैसे कि आपका क्रोम हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया। एक ही समय में विभिन्न प्रकार के कितने डॉक्यूमेंट्स को आप खुला रख सकते हैं? तो इतने अधिक जितने की आपकी कंप्यूटर की मेमोरी होल्ड कर सकता है, आप एक साथ खोल सकते हैं। जी यू आई का पूर्ण रूप क्या है? तो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है। वेब पेज में वह कौन सा शब्द है जिसे क्लिक किया जाए तो दूसरा डॉक्यूमेंट्स खुलता है? तो हाइपर लिंक यदि आप ऐड कर दो तो दूसरा टैब खुल जाएगा। सीपीयू में क्या होता है? तो एक कंट्रोल यूनिट और एक अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट।
कंप्यूटर बूट नहीं कर सकता यदि उसमें नहीं होगी तो ऑपरेटिंग प्रणाली नहीं होगी तो बूट नहीं कर सकता। रीड ओनली मेमोरी मतलब रोम को कौन सी विशेषता उसे उपयोगी बनाती है? तो रोम में डाटा को खतरा नहीं होता, बिजली ना होने पर भी वह उसमें रहता है। और कंप्यूटर नेटवर्क में कौन से प्रकार का संसाधन सामान्यतः शेयर किया जाता है? तो प्रिंटर। आपको कैसे लगे ये सौ क्वेश्चन? दोस्तों हमारे पास कंप्यूटर के और भी क्वेश्चन हैं, लेकिन प्लीज़ यदि आपने पूरा वीडियो देखा, जिसने पूरा वीडियो देखा केवल उनसे ही उम्मीद है, आप अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करो भाई। आप एक तो मेहनती हो, ईमानदार हो, दूसरी बात आप हमसे जुड़िए और पहले से जुड़े हैं तो हमारे चैनल को आगे बढ़ाइए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही क्वेश्चन लाते रहेंगे। हमारा मनोबल हाई होगा, ज़्यादा व्यूज़ आएंगे तो जितने लोग देखेंगे, जितने लोगों तक पहुंचेगा। देखिए आपका काम बस शेयर करना, देखे या ना देखे वो सामने वाले का काम है, तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कर देना। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल भी रखिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। मैं सुजीत पांडे लेता हूं आपसे अलविदा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।